नमस्कार आप देख रहे संबाद आप तक निवज में आपका स्वागत है उनसे अमर सुहाग तथा सुक सम्रदी की कामना करती है इस साल हरितालिका तीज मंगलवार को मनाया जा रहा है ऐसी मानियता है कि इस व्रत में नए परिधान एवं साज सज्जा का विशेश महत्व है हरितालिका तीज का पर्व भगवान सिव और माता पार्वती के पुनर मिलन के रूप में मनाया जाता है कहा जाता है कि माता पार्वती के कठोर तब को देखकर सिव ने उन्हें दर्शन दिया और पार्वती को अपनी पत्नी के रूप में श्युकार किया तभी से योग बर और पती की लंबी आयू के लिए हरिताल का तीज का व्रत बिहार तथा अनपरदेशों में सुहागिन महिलाओं द्वारा बड़ी ही सर्धा और भक्ति के साथ मनाया जाता है। हरिताल का तीज हर साल भादरपद सुक्लपक्ष के तिर्तिय तिथी को मनायी जाती है। इस साल हरिताल का तीज का व्रत तीस अगस्त मंगलवार को मनाया जा रहा है। हरिताल का तीज का व्रत वराही कठिन्यमों वाला है जादितर इस तिरिया इस व्रत को निर्जला ही रखती है सुहाग ने कठोर तप और पूजन से भगवान सिव को परसंद करके अमर सुहाग का बरदान मांगती है हरिताल का तीज पर किये गई पूजा उपासना से उनकी हर मनुकाबना पूड़ी हो जाती है सास्तर के जनकारों का मानना है कि इस व्रत में पूजन समागरी की बिसेश महत्व होती है कुछ चीजे के बेनरतो या व्रत विलकुल ही अधूरा माना जाता है इसलिए व्रत से पहले इन समाग्रियों का इंतजाम आवस्यक है हरिताल का तीज की पुजा में कुछ खास चीजों का होना बहुत ही जरूरी माना जाता है इस दिन व्रत और पुजा के लिए सुखा नारियल, कलास, बेलपत्र, समी का पत्ता, केले का पत्ता, धतूरे का फल, मंजरी कलावा, इत्र, पाँच फल, सुपारी, अक्छत, घी, शहद, गुलाल, चंदन, रोली, धूप, दीप, कपूर, गंगाजल, दुर्बा और जेनेव आदिम महत्पून समागरिया है, इस वार हरिताल का तीज की पूजा का सर्विष्टेस्ट मुरत सुबह पांच बज़ कर संतामन मिनट से लेकर आठ बज़ कर 31 मिनट तक रहेगा, इसके बाद साम 6 बज़ कर 33 मिनट से लेकर रात 8 बज़ कर 51 मिनट तक परदोस काल में रोट किया जाता है कि वो समय का भी खास ध्यान रखें।